नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। नीति आयोग की रिपोर्ट में भले ही बिहार फिसड्डी राज्यों में से एक माना जाता हो, विकास के मानकों पर बिहार कहीं से खरा ना उतरता हो, लेकिन इसके बावजूद बिहार के पास कुछ ऐसी चीजें हैं जो बाकी राज्यों के पास नहीं है। जहां हम बात कर रहे हैं सोने की। आपको बताएं कि संसद में केंद्रीय खाद्य मंत्री prahalad joshi की तरफ से ये जानकारी साझा की गई थी, जिसमें उन्होंने बताया था कि बिहार के पास 44% सोना है। ऐसे में इस जानकारी के सामने आने के बाद न सिर्फ बिहार वासी बल्कि bihar sarkar भी काफी ज्यादा खुश है। ऐसे में अब इस सोने को जमीन से निकालने के लिए टीम बिहार पहुंच रही है। जहां आपको बताएं कि कहीं और नहीं बल्कि बिहार के जमुई जिले में ये टीम पहुंच रही है और जमीन से सोना निकालने का काम किया जाएगा। क्या कुछ तैयारी है इसको लेकर, किस तरह से इस टीम के पहुंचने के साथ ही जमीन से सोना निकालने का जो काम है वो बिहार में शुरू होने जा रहा है, इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। अक्सर गरीब राज्य कहा जाने वाला बिहार अब जल्द ही मालामाल होने जा रहा है। दरअसल बिहार के जिस जमुई जिले में देश का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार मिला है, वहां अब जल्द ही उत्खनन का काम शुरू हो जाएगा। जानकारी के अनुसार उत्खनन के लिए जल्द ही संबंधित विभाग की टीम स्वर्ण भंडार वाले जगह पर आने वाली है। बताया जा रहा है कि पिछले सप्ताह केंद्रीय इस्पात मंत्री आरसीपी सिंह ने भी patna में मीडिया कर्मियों को बताया है कि स्वर्ण भंडार में उत्खनन की योजना को पूरा कर लिया गया है। अब ऐसे में जमुई जिले के जिस जगह पर देश के सबसे स्वर्ण भंडार मिलने की बात केंद्र सरकार ने बताई है, वहां के स्थानीय लोगों का उत्खनन का काम कब शुरू होगा, इंतजार जल्द ही खत्म होने वाला है। दरअसल जहां देश का सबसे बड़ा स्वर्ण भंडार होने का खुलासा हुआ है, वह इलाका नक्सल प्रभावित और पिछड़ा हुआ है। वहां भूगर्भ में छुपे सोने से सिर्फ बिहार ही नहीं बल्कि देश की भी आर्थिक स्थिति मजबूत हो सकती है। बीते दिनों केंद्रीय खनन मंत्री prahalad joshi ने लोकसभा में यह खुलासा किया था कि देश में जितना स्वर्ण भंडार है उसका सबसे बड़ा हिस्सा बिहार के जमुई जिले के सोना प्रखंड में है। बता दें कि सोनो प्रखंड के चुड़हैत गांव के पास करमटिया, जिसे सोनमटिया भी कहते हैं, वह स्वर्ण भंडार होने की बात कही गई है। बताया गया है कि देश का 44% सोना इसी जगह है। यहां 223 मिलियन टन भंडार स्वर्ण का जो है वो होने की बात सरकार की तरफ से कही गई है और उसका अनुमान भी लगाया गया है। ऐसे में जमुई जिले के लोगों में खुशी की लहर दौड़ गई है। अब लोगों को इंतजार है कि वहां खनन का काम जल्द ही शुरू होगा तो बिहार भी मालामाल हो जाएगा। देश के सबसे बड़े स्वर्ण भंडार में उत्खनन के बारे में सूत्रों से जानकारी मिली है कि वहां के जमीन में छुपे सोने को निकालने के लिए बहुत जल्द ही संबंधित विभाग की टीम पहुंचेगी। बताया जा रहा है कि उत्खनन कार्य को लेकर विभाग भी पूरी तरह से तैयार हो चुका है। जानकारी के अनुसार जमुई जिले के सोनो प्रखंड के चुड़ैत गांव के पास करमटिया में पहले भी सोने को लेकर खनन का काम शुरू किया जा चुका है, लेकिन अब इसको लेकर सरकार की तरफ से जो तैयारी है वो की जा रही है और जल्द ही जमीन से सोना निकालने का काम शुरू किया जाएगा। यानी कि जहां एक तरफ लोग इस सोना निकलने का इंतजार कर रहे हैं और उन्हें ऐसा लग भी रहा है कि अगर ऐसा होता है तो बिहार भी काफी ज्यादा मालामाल हो जाएगा और बिहार भी विकास के मानकों में एक हो जाएगा, यानी कि बिहार भी अब विकसित राज्यों में से एक हो जाएगा। और यही वजह है कि जहां एक तरफ केंद्र सरकार इस सोना को निकालने की तैयारी में जुटी हुई है, तो वहीं इससे कई सारे ऐसे फायदे हैं जो बिहार को भी मिल जाएगा। फिलहाल के इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।